आज के दूसरे पाठ में संत पौलुस हमें एक बहुत अच्छा संदेश दे रहा है। संत पौलुस कहते हैं अध्याय नौ पद संख्या सोलह में कुरिन्थियों के नाम दूसरा पत्र में, धिक्कार मुझे यदि मैं सुसमाचार का प्रचार ना करूं। संत पौलुस समझते हैं कि सुसमाचार का प्रचार करना उनकी जिम्मेदारी है। ये कर्तव्य प्रभु यीशु ने उनको दिया है और ये सोचते हैं यदि मैं इसको प्रचार ना करूं, धिक्कार मुझे। जी हाँ मित्रों, ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हम जो बपतिस्मा ग्रहण किए हैं, हम जो प्रभु के अनुयायी बन गए हैं, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम प्रभु के सुसमाचार का प्रचार करूं, उसकी घोषणा करूं। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि आज की परिस्थिति इतना जटिल है कि प्रभु का नाम लेना, प्रभु का सुसमाचार का प्रचार करना, प्रभु का संदेश को फैलाना बहुत ही कठिन है, जोखिम भरा काम है। लेकिन ये जोखिम होने के बावजूद, कठिनाई और चुनौती होने के बावजूद भी प्रभु का संदेश फैलाना हमारे लिए एक बहुत बड़ा कर्तव्य है, हमारा फर्ज है। अब हम ये कैसे करें? प्रेरित चरित्र अध्याय छः पद संख्या चार में उसके लिए हमें एक सुझाव मिलता है। प्रेरित चरित्र में लिखा है कि चेले लोग कहते हैं, हम प्रार्थना और प्रभु के वचन की सेवा में लगे रहेंगे। अध्याय छः पद संख्या चार। जी हाँ, हम अब प्रभु का संदेश प्रार्थना और प्रभु के वचन की सेवा के द्वारा ही कर पाएंगे, ऐसे मुझे लगता है। हम बहुत सारे कार्य करते हैं, हम शिक्षण संस्थाएं चलाते हैं, स्वास्थ्य संस्थाएं चलाते हैं, हम सामाजिक उत्थान के लिए काम करते हैं, लेकिन आज की परिस्थिति में इन सारे कार्यों, कार्यों में बहुत सारे बाधाएं, बहुत सारी अड़चनें, बहुत सारी चुनौती आती है। लेकिन प्रभु के चरणों में बैठकर हमारे देश के लिए, दुनिया के सुसमाचारीकरण के लिए प्रार्थना करना और प्रभु के वचन के द्वारा उसके लिए प्रयास करना अभी भी संभव है, अभी भी इसके लिए मौका खुला हुआ है।
तो मित्रों, अब इस जमाने में हम प्रभु के सुसमाचार का प्रचार प्रसार करने के लिए हमें प्रार्थना की शरण में जाना अधिक उचित होगा। आज के सुसमाचार में भी हमें प्रभु अच्छे अच्छे संदेश देना चाहते हैं। हम देखते हैं कि आज के सुसमाचार में प्रभु सिमोन और अंद्रयस के घर जाते हैं और वहाँ जाकर पता चलता है कि उनकी सास माँ बीमार है और प्रभु ने उनकी चंगाई की और वे उठकर प्रभु की सेवा करने लगी। अंद्रयस और पी, सीमोन पीटर प्रभु के चेले बन गए थे, प्रभु के साथ घूमते थे, प्रभु के कार्य में लीन हो गए थे। अब जब वे प्रभु के साथ थे, प्रभु उनके कार्य संभालने लगते हैं। वे उनके घर में जो परेशानी है, जो दिक्कत है, उसके समाधान के लिए उस घर में आ जाते हैं और उनकी जो सास माँ है उसे चंगा करते हैं। हमने देखा है कि हमारे बहुत सारे लोकधर्मी विश्वासी भाई बहन, जैसे फियात मिशनरी लोग हैं, जीसस यूथ के सदस्य हैं और अन्य बहुत सारे ऐसे मिनिस्ट्रीज हैं, ऐसे एसोसिएशंस हैं जो हमारे विश्वासी भाई बहनों के, वे प्रभु के कार्य के लिए, प्रभु के सुसमाचार की घोषणा के लिए, प्रभु का संदेश फैलाने के लिए अपने घर से निकल पड़ते हैं। इस विश्वास के साथ वो निकल पड़ते हैं कि जब हम दूर रहेंगे, हम जब प्रभु के कार्य करेंगे, प्रभु हमारा घर संभालेगा, हमारा कार्य करेगा। हमारे घर में, हमारे परिस्थिति में जो भी समस्या है, जो दिक्कत है, उसका समाधान प्रभु खुद करेगा। इस विश्वास के साथ वो जाते हैं। और सच्चाई यही है, जिस घर में प्रभु के कार्य करने वाले हैं, जिस घर में प्रभु के सेवा करने वाले फादर हैं, सिस्टर है या ब्रदर हैं और ऐसे विश्वासी भाई बहन हैं, उस घर को प्रभु की आशीष और कृपा मिलती रहती है। जब हम प्रभु के लिए प्रस्तुत होते हैं, प्रभु हमारे ख्याल रखने में प्रस्तुत होते हैं, तैयार रहते हैं। और जब उस सासू माँ ने प्रभु की आशीष पाई, चंगाई पाई, तो वो बैठी नहीं रही, वो उठकर उनकी सेवा करने लगी। जी हाँ, जब हम प्रभु की कृपा पाते हैं, आशीष पाते हैं, हम उसी से संतृप्त होकर बैठे नहीं जाना है, बल्कि प्रभु की सेवा के लिए, प्रभु के कार्य करने के लिए तैयार होना है, प्रस्तुत होना है। ये संदेश आज प्रभु हमें देता है। और हम आगे देखते हैं कि सायंकाल में, संध्या के समय में बहुत सारे लोग प्रभु के पास आते हैं, प्रभु से चंगाई पाते हैं, अशुद्ध आत्माओं से मुक्ति पाते हैं और ईश्वर की कृपा और आशीष पाते हैं। हम जानते हैं कि प्रभु इस दुनिया पर, इस धरा पर इसलिए आए कि वो ईश्वर के राज्य स्थापित करें। और ईश्वर के राज्य कैसे साबित करेंगे? जब तक शैतान का राज समाप्त नहीं होगा, जब तक शैतान को परास्त नहीं करेगा, जब तक शैतान को पराजित नहीं करेगा, ईश्वर के राज्य स्थापित नहीं हो सकता। इसलिए प्रभु शैतान को बहाता है, बीमारियों से उनको चंगा कर देता है और ये प्रमाणित करता है, जी हाँ, से ईश्वर का राज आ गया है। जो कोई प्रभु पर विश्वास करेगा, जो कोई उसके वचन के अनुसार चलेगा, उस वचन के अनुसार पश्चाताप करते हुए एक पवित्र जीवन बिताएगा, उनके हृदय में, उनके घर में, उनके आसपास में ईश्वर के राज की स्थापना हो जाती है। ईश्वर की कृपा और आशीष से वे भर जाते हैं। ये संदेश प्रभु आज हमें दे रहा है। और हम देखते हैं कि उसके बाद प्रभु उन सबको ठीक करने के बाद, चंगा करने के बाद एक निर्जन स्थान पर, एकांत स्थान पर जाकर प्रार्थना करते हैं। इतने व्यस्त कार्य करने के बाद भी प्रभु प्रार्थना के लिए समय निकालते हैं। प्रभु ये बात, ये संदेश हमें देना चाहते हैं कि हम प्रभु के लिए भी जितना भी कार्य कर रहे हैं, हम उधर जाकर प्रभु के सुसमाचार की घोषणा कर रहे हैं, दूसरों के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, इन सब के बाद भी हमें प्रभु के साथ लीन होने के लिए, प्रभु के साथ बैठने के लिए, प्रभु की बात सुनने के लिए, अपनी बात प्रभु को बताने के लिए समय निकालना है। ये संदेश भी आज के सुसमाचार के द्वारा प्रभु हमें दे रहा है कि हम जितने भी अच्छे कार्य क्यों ना करें, बावजूद उसके हमें प्रभु के साथ होने के लिए, साथ बैठने के लिए, प्रभु की स्तुति आराधना धन्यवाद देने के लिए समय निकालना है, प्रभु के साथ बैठना है। और आगे जाकर हम फिर सुनते हैं कि सीमोन और बाकी चेले लोग प्रभु को ढूंढते हैं, प्रभु कहाँ हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी भी प्रभु से चंगाई और आशीष पाने के लिए प्रभु को खोज रहे हैं, प्रभु को ढूंढ रहे हैं। प्रभु क्या कहता है उनको? प्रभु कहता है, हम आसपास के कस्बों में चले, मुझे वहाँ भी उपदेश देना है, इसलिए तो आया हूँ। जी हाँ, यहाँ अच्छा है, बहुत लोग आ रहे हैं, बहुत लोगों को आशीष मिल रहा है, बहुत लोगों को प्रभु की कृपा मिल रही है, चंगाई मिल रही है, अब दूधों को निकाले जा रहे हैं। बावजूद इसके ये जरूरी है कि प्रभु यहाँ ना टिके, बल्कि उनको और भी अन्य जगहों पर जाना है। वहाँ भी लोग प्रभु के इंतजार में हैं, वहाँ भी प्रभु को अपना राज्य स्थापित करना है, वहाँ के लोगों को भी प्रभु का संदेश सुनाना है, प्रभु की कृपा और आशीष से उन्हें भी भरना है।
मित्रों, जब हम कहीं अच्छे कार्य करते हैं, हमें लगता है हम बहुत उचित स्थान है, बहुत अच्छा माहौल है, लोग बहुत साथ दे रहे हैं, तो यहीं टिके रहने से, यहीं होने से बहुत अच्छा होगा। लेकिन प्रभु ये बताना चाहते हैं ये सब अच्छा है, लेकिन और भी बहुत सारे ऐसे जगह हैं, ऐसे लोग हैं जिन्हें हमारी ज़रूरत है। तो जब हमें आदेश देगा प्रभु, तो उस आदेश के अनुसार दूसरे जगह जाकर प्रभु के कार्य करने के लिए, प्रभु का प्रेम का संदेश उन्हें भी बांटने के लिए हमें संकोच नहीं करना है, हमें मना नहीं करना है। ऐसे संदेश भी प्रभु आज के सुसमाचार के द्वारा हमें देना चाहते हैं। मित्रों, जब हम प्रभु के लिए जिएंगे, सब कुछ प्रभु की इच्छा के अनुसार जिएंगे, प्रभु की इच्छा को सबसे पहले प्राथमिकता देकर प्रभु के कार्य के लिए प्रस्तुत होने के लिए हमें तैयार रहना है। ये संदेश आज का सुसमाचार हमें देते हैं। आइए हम प्रभु के अनुयायी बनकर रहें, प्रभु का कार्य करते रहें, हर जोखिम उठाते हुए भी प्रभु की सेवा में तत्पर रहें। ऐसी कृपा और आशीष हम सबको प्रभु प्रदान करें, हम ये प्रार्थना करते हैं। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन।